Hello students, good morning. कैसे आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। तो हम लोग जो है अपने प्रीवियस वीडियो में टाइम के बारे में देख लिया था, कुछ कुछ जो हमारे डिजिटल क्लॉक हैं, सनडाइल्स वगैरह हैं, जो हमारा पेंडुलम है, उसके बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में देख लिया था। अब हम लोग जो है अपने एक नया टॉपिक को शुरू कर रहे हैं जो कि हमारा मोशन एंड स्पीड। क्या है? Motion and speed. तो चलिए हम लोग अपने आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर से जाके प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। तो चलिए हम लोग अपना मोशन एंड स्पीड को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारा जो आज का टॉपिक है वो है क्या? Motion and speed. तो सबसे पहले जैसे हम लोग एज it is समझते आ रहे हैं अपने फर्स्ट जो टॉपिक्स का जो पॉइंट होता है उसको, तो हमारा फर्स्ट पॉइंट है मोशन। सबसे पहले हम लोग मोशन को देखते हैं। What is motion? देखिए, when object change their position with respect to time is called motion. मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर टाइम के रिस्पेक्ट में अपने पोजीशन को चेंज करता है, कोई भी ऑब्जेक्ट टाइम के रिस्पेक्ट में अपने पोजीशन को चेंज कर लेता है, तब उसको हम लोग मोशन में बोलते हैं। अगर एक ऑब्जेक्ट टाइम के रिस्पेक्ट में अपने पोजीशन को चेंज नहीं करता है तब उसको रेस्ट में बोलते हैं। तो हमने दो बातें जान ली, जब कोई ऑब्जेक्ट टाइम के रिस्पेक्ट में अपना पोजीशन चेंज करता है तब उसको क्या बोलते हैं? मोशन में बोलते हैं। और जब वो टाइम के साथ अपना पोजीशन चेंज नहीं करता है तब उसको क्या बोलते हैं? रेस्ट में बोलते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया। चलिए अब जो है आप लोग जो प्रीवियस वीडियो में भी जो क्लास सिक्स में जो है, सॉरी वीडियो नहीं क्लासेस में आप लोग जो है मोशंस के टाइप्स के बारे में पढ़े होंगे। ठीक है, क्योंकि जो हमारा मोशन स्टार्ट होता है वो क्लास सिक्स से ही स्टार्ट हो जाता है, इसके टाइप्स के बारे में आप लोग देखे होंगे। तो फिर भी जो है हम लोग कुछ कुछ टाइप्स जो मेन मेन टाइप्स है उसको हम लोग थोड़ा सा कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहला है हमारा लीनियर मोशन। क्या है? Linear motion. ऐसा मोशन जिसमें हम लोग जो पोजीशन चेंज करते हैं वो एक स्ट्रेट वे में करते हैं, स्ट्रेट पाथ पे करते हैं। जब भी हम अपना पोजीशन स्ट्रेट पाथ पे चेंज करेंगे तब उस मोशन को क्या बोलेंगे? Linear motion. क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? लीनियर मोशन बोलेंगे। देखिए, in this motion object travels in a straight line called linear motion. जब भी ऑब्जेक्ट स्ट्रेट वे में, ठीक है, स्ट्रेट वे में जब वो अपना पोजीशन चेंज करेगा तब उसको क्या बोलते हैं? लीनियर मोशन बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए सर्कुलर motion. क्या है नेक्स्ट? Circular motion. देखिए when an object travels along a circular path its motion is called circular motion. जब एक ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ पे, जब एक ऑब्जेक्ट जैसे ये एक सर्कल हो गया, इस सर्कुलर पाथ पे जब वो motion करते जाएगा करते जाएगा करते जाएगा, तब इनके motion को हम लोग बोलेंगे सर्कुलर motion. सर्कुलर motion समझ में आया? जब एक ऑब्जेक्ट अपने सर्कुलर पाथ पे, जिस रास्ते पे वो चलता है उसको पाथ बोलते हैं। तो जब एक ऑब्जेक्ट अपने सर्कुलर पाथ पे पोजीशन को चेंज करते जाएगा टाइम के रिस्पेक्ट में, तब उसके motion को हम लोग सर्कुलर motion बोलेंगे। जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं जो जितने भी सैटेलाइट हैं जो कि अर्थ के अराउंड क्या करते हैं, सर्कुलेटरी motion करते हैं, मतलब वो सर्कल, सर्कुलर जो पाथ होता है उस पे वो रोटेट करते हुए जो हमारा अर्थ है उसका चक्कर लगाते हैं। ठीक है, समझ में आया? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कर्वीलिनियर motion. क्या है? Curvilinear motion. When an object travels along a curve then its motion is called curvilinear motion. जब भी कोई ऑब्जेक्ट कर्व मतलब कुछ ना कुछ एंगल बनाते हुए motion को करता है तब उसको हम लोग बोलते हैं कर्वीलिनियर motion. जैसे आप लोग दो, अ, देखते होंगे जो वेल वगैरह वो बाहर निकलती है, सांस लेती है और फिर ऐसा करके ऐसा करके निकलती है, फिर ऐसा करके डूब जाती है। तो यही जो वो अपना बेंड करे ना, एंगल कुछ ना कुछ बना रही है, एक कर्व बना रही है, तब यही जो पाथ, जिस पा-, कर्व पाथ पे वो अपने motion को दिखा रही है, तब उसके motion को बोलेंगे कर्वीलिनियर motion. जब कर्व्ड पाथ पे हम लोग motion शो करेंगे, कर्व्ड पाथ पे जब motion शो किया जाएगा तब उस motion को क्या बोलेंगे, कर्वीलिनियर motion. जैसे कि आप लोग देखते होंगे एथलेटिक्स जो होते हैं वो बीच में क्या करते हैं, पाइप वगैरह डाल देते हैं और ऐसे करके जंप करते हैं, ऐसे करके जंप करते हैं, कुछ इस तरीके से ऐसे रहता है और ऐसे करके वो जंप करते हैं, मतलब ऊपर से जो इधर की ओर जाते हैं, मतलब कुछ ना कुछ वो कर्व्ड बना रहे हैं। तो जब भी एक कर्व्ड पाथ पे जो motion शो किया जाता है उसी को क्या बोलते हैं, कर्वीलिनियर। तो जो एथलेटिक के द्वारा जो ये रॉड वगैरह जो क्रॉस किया जाता है कर्व बना के, तो वो भी किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, कर्वीलिनियर motion का ही एग्जाम्पल हो जाएगा। समझ में आया? देखिए जो सर्कुलर होता है उसमें पाथ पूरा सर्कल होता है, ठीक है, लेकिन जो कर्वीलिनियर होता है उसमें बस पाथ जो कुछ इस तरीके का होता है, इस तरीके का हो सकता है, ठीक है। हाँ, ये जो है सर्कुलर नहीं होंगे, ठीक है, वो बेंड किया होगा, कुछ ना कुछ एंगल बना के वो बेंड किया होगा, तब उसके motion को बोलेंगे कर्वीलिनियर motion, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक होता है स्लो motion, ये तो आप लोगों को बहुत अच्छे से याद होगा, खासकर गाने के थ्रू स्लो motion, ठीक है। हम लोग इसको motion में भी देख लेते हैं, स्लो motion है क्या। स्लो motion जो है आप लोग काफ़ी ज़्यादा यूज भी करते होंगे वीडियोस वगैरह बनाने में, कोई ऐसा वीडियोस बना दिए उसमें स्लो motion वाला फीचर्स आता है वो लगा दिया, लगा देने से क्या होता है, जो वीडियो जो होता है वो काफ़ी धीरे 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 motion, motion करता है। सेम बात है स्लो motion यहाँ पर भी, कुछ भी उससे अलग नहीं है। देखिए When an object takes a long time to cover a certain distance, जब एक distance को कवर करने में ऑब्जेक्ट ज़्यादा टाइम लेता है तब उसके motion को बोलते हैं स्लो motion. जस्ट इसके अपोजिट होता है फास्ट motion. इसमें क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है वो बहुत ही शॉर्टर टाइम पीरियड लेता है एक सर्टेन distance कवर करने में, तब उसके motion को बोलेंगे हम लोग फास्ट motion. जैसे देखिए एक ऑब्जेक्ट है, या फिर देख लीजिए ये एक ऑब्जेक्ट है जो कि 5 किलोमीटर, ये जो है 5 किलोमीटर का पाथ है, ठीक है, मान लीजिए 5 किलोमीटर का पाथ है, इसको 5 किलोमीटर आने में 5 आवर लग गए, ठीक है, कितना लग गया, 5 आवर एक ऑब्जेक्ट ए को, ठीक है, इसको यहाँ से यहाँ तक आने में 5 आवर लग गए। ठीक उसी टाइम एक ऑब्जेक्ट बी भी निकलता है और ये जो बी है ये 5 किलोमीटर मात्र 10 मिनट में ही पूरा कर लेता है, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट ए है जो 5 किलोमीटर चलने में उसको कितना टाइम लग गया, 5 आवर, लेकिन एक दूसरा ऑब्जेक्ट भी है बी जो कि यही 5 किलोमीटर distance 10 मिनट में ही पूरा कर लेता है। तब यहाँ से हम बता सकते हैं कि जो ए है उसको एक सर्टेन distance जो 5 किलोमीटर था इसको कवर करने में इसको 5 आवर लग गया, मतलब ये जो ऑब्जेक्ट है इस ऑब्जेक्ट का motion क्या हो जाएगा, स्लो motion हो जाएगा। और यही हम देखते हैं दूसरा ऑब्जेक्ट जो हमारा बी है वो भी 5 एक सर्टेन distance ये इसको वो 10 मिनट में ही पूरा कर लेता है, मतलब जो इसका स्पीड होगा वो क्या होगा, मीन्स जो इसका motion होगा वो क्या होगा, फास्ट motion होगा। समझ में आया slow motion and fast motion. तो इसी बातों को यहाँ पे लिखा कि when an object takes shorter time to cover a certain distance called fast motion. अब कुछ और भी हैं जैसे रोटेशनल motion. रोटेशनल motion क्या होता है, देखिए, the moment of a body around a fixed axis passing through its body called rotation motion. जब भी कोई ऑब्जेक्ट अपने एक फिक्स्ड एक्सिस पे अपने बॉडी को पास करते हुए क्या करता है, motion शो आउट करता है, तब उसको बोलेंगे रेक्ट, उसको बोलेंगे रोटेशनल motion. क्या बोलेंगे, रोटेशनल motion. जैसे आप लोगों ने बचपन में, अ, ये किया भी होगा कि एक टॉप ले लेते होंगे लट्टू, उसको क्या करते थे, रस्सी बांध के उसको घुमा देते थे। इससे क्या होता था, उसका एक एक्सिस होता था जिसपे वो घूमते जाता था, घूमते जाता था, घूमते जाता था। तो वो जो स्पिनिंग ऑफ टॉप हो गया वो कौन सा motion हो गया, ये हमारा रोटेशनल motion ही हो गया। जो अर्थ है, ठीक है, अर्थ भी जो है जिसके कारण से डे एंड नाइट होता है, वो भी जिस motion के कारण से होता है वो रोटेशनल motion ही है। रोटेशनल motion समझ में आया? नेक्स्ट देखते हैं, चलिए पीरियोडिक motion, जिसको आपने प्रीवियस वीडियो में भी देखा होगा जब हम लोग जो है पेंडुलम के बारे में जान रहे थे, तो एक बार इसको देख लेते हैं। The motion that repeat itself after equal interval of time. एक फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम के बाद जब वो अपने motion को रिपीट करते जाता है, रिपीट करते जाता है, रिपीट करते जाता है, तब उसके motion को बोलते हैं पीरियोडिक motion. क्या बोलते हैं? Periodic motion. जैसे हमने पेंडुलम को देखा था, पेंडुलम क्या होता था, ऐसे होता था, ठीक है। ये एक फिक्स टाइम में इधर आ जाता था यहाँ पे, और एक फिक्स टाइम में फिर यहाँ पे आने के बाद फिर ये यहाँ तक आ जाता था, फिर यहाँ तक आ जाता था। तो यहाँ पे ये जो पेंडुलम है, पेंडुलम का बॉब यहाँ तक गया, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ आया। तो ये जो होता था, ये पूरा का पूरा जो इंसिडेंस होता था वो एक फिक्स्ड टाइम पीरियड में होता था। तो इस कारण से इसका जो motion होता था सिंपल पेंडुलम का, वो एक पीरियोडिक motion सो आउट करता था, जिसके बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा भी था। तो ये था हमारा motion का टाइप जिसको हमने देख लिया। अब हम लोग चलते हैं अपने स्पीड की ओर। किसकी ओर? स्पीड की ओर। देखते हैं कि ये स्पीड क्या है, ठीक है। देखिए जो स्पीड है, स्पीड का डेफिनेशन दे रखा है, पहले इसको देखते हैं। The distance travel by an object per unit time is called speed. जब भी, जब भी किसी ऑब्जेक्ट के द्वारा एक सर्टेन distance किसी टाइम पीरियड में कवर किया जाता है, या फिर distance जो भी कवर किया जाता है एक यूनिट टाइम में, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पीड। सिंपल से समझिए, जो भी distance होगा उसको जब हम टाइम से डिवाइड दे देंगे ना, तब हमारे पास रिजल्ट में आएगा स्पीड। क्या आएगा रिजल्ट में? स्पीड। जो भी हमारे पास distance होगा उसको जब हम टाइम से कुछ ना कुछ पर्टिकुलर टाइम तो वो कवर करने मिलेगा ना, तभी तो स्पीड में होगा ना। तो वो जो है जब भी, अ, हमारे पास distance होगा और उस distance को जब भी हम लोग टाइम से डिवाइड दे देंगे तो अब हमारे पास क्या निकल के आएगा, स्पीड। इसी बातों को यहाँ पे लिखा गया है कि जो भी distance कवर होगा पर यूनिट टाइम में, एक सेकेंड में जितना भी distance कवर होगा उसी को बोलेंगे स्पीड। जैसे हम लोग बोलते हैं 10 किलोमीटर पर आवर बोलते हैं ना, इसका मतलब क्या है, इसको जब हम लिखेंगे तो 10 किलोमीटर हो जाएगा हमारा distance, क्या हो जाएगा distance, और 1 आवर हो जाएगा हमारा टाइम पीरियड। तो ये जो 1 आवर है ये यूनिट में हो गया, 1 वाला यूनिट में आता है, आता है ना। देखिए एक घंटे जब हम लगातार चलते जाएंगे चलते जाएंगे, motion शॉर्ट करते जाएंगे करते जाएंगे, तब हम पहुंचेंगे 10 किलोमीटर। तो हमने क्या बताया था स्पीड के लिए कि जो भी हमारा distance होगा उसको जब हम टाइम से डिवाइड दे देंगे तब हमारे पास क्या निकल के आएगा, स्पीड। सेम बात है, तो आप लोगों को आज से याद रखना है 10 किलोमीटर क्या होता है, 20 किलोमीटर का मतलब क्या होता है। 10 किलोमीटर का मतलब क्या हुआ, एक घंटे में हम लोग 10 किलोमीटर जा सकते हैं। 20 किलोमीटर का मतलब क्या हुआ, एक घंटे में हम लोग 20 किलोमीटर का distance कवर कर सकते हैं अगर लगातार चलते गए चलते गए चलते गए उसी स्पीड से तो। ठीक है, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। चलिए इसको अच्छे से देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारे पास फॉर्मूला निकल के आया, स्पीड इज इक्वल टू, ठीक है, देखिए स्पीड इज इक्वल टू क्या निकल के आ गया, distance distance upon time. इसको याद रखना है, स्पीड इज इक्वल टू क्या आ गया, distance अपॉन टाइम। इस पे हम लोग न्यूमेरिकल भी करेंगे, इसलिए आपको ये याद रखना है, ठीक है। स्पीड इज इक्वल टू क्या आ गया, distance अपॉन टाइम। यहाँ से हम लोग और भी फॉर्मूला ड्राइव कर सकते हैं, जैसे distance इज इक्वल टू क्या होगा, टाइम इज इक्वल टू क्या होगा, चलिए देख लेते हैं। अब हम लोग इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा, speed multiply time is equal to, इधर क्या बच गया, distance बच गया। तो हमारे पास एक नया फॉर्मूला आ गया, distance is equal to speed into time. अब यहाँ से हम लोग फर्दर टाइम भी निकाल सकते हैं, तो टाइम इज इक्वल टू क्या निकल के आ जाएगा, distance अपॉन स्पीड, ठीक है। देखिए इधर जो काम था हमको सिर्फ इस टाइम का था ना, तो इसलिए टाइम को हमने रख लिया, और चूंकि ये स्पीड इधर मल्टीप्लाई में था तो distance के साइड गया, तो ये हो गया डिवाइड में। तो कुछ भी हमने नहीं किया, जो हमारा इनिशियल फॉर्मूला था इसी से हमने ये और ये फॉर्मूला ड्राइव कर लिया। तो स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, distance अपॉन टाइम। जो स्पीड अब यहाँ से हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आ जाता है speed into time is equal to distance, मतलब हमारे पास distance का फॉर्मूला आ गया स्पीड इनटू टाइम। जब हमको टाइम निकालना होगा तब फॉर्मूला क्या बन सकता है, तो हमने ऐसा करके देखा, टाइम को उसी साइड रख लिया, स्पीड को उस साइड भेज दिया, तो हमारे पास टाइम का फॉर्मूला आ गया distance अपॉन स्पीड। समझ में आया? चलिए अब इसका यूनिट भी देख लेते हैं कैसे निकालते हैं। यह आपको काफ़ी हेल्प करेगा आगे जो जहाँ भी आप पढ़ेंगे और एट नाइन टेंथ एलेवन ट्वेल्थ, वहाँ पे ये फॉर्मूला आपको यूज़ में आएगा ही आएगा। ये सबसे बेसिक है motion का, ठीक है। देखिए अब यहाँ से हम लोग एक चीज़ और सीखते हैं, Unit of speed कैसे फाइंड आउट करना है, ठीक है। बेसिकली ये आप लोग नाइन्थ क्लास में सीखेंगे, लेकिन यहीं पे मैं सिखा दे रहा हूँ, ठीक है। Unit of speed कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो इसका, इसका यूनिट बट्टा इसका यूनिट आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, unit of, unit of distance upon unit of time. तो हमने देखा यूनिट ऑफ distance किस में मेजर करते हैं हम लोग, हमेशा मीटर में करते हैं, करते हैं, और टाइम को हमेशा किस में मेजर करते हैं, सेकंड में करते हैं। तो यहाँ से हमारे पास ये आ गया मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड, समझ में आया? तो Unit of speed क्या आ गया, मीटर पर सेकंड। आई होप कि ये आप लोग निकालना सीखे होंगे। इसका फॉर्मूला से ही हम लोग निकालते हैं। जो यूनिट होता है distance का उसको हमने रख दिया, यूनिट ऑफ टाइम रख दिया। हमने देखा यूनिट ऑफ distance क्या होता है, मीटर होता है, तो मीटर लिख दिया। यूनिट ऑफ टाइम क्या होता है, सेकेंड होता है, तो सेकेंड लिख दिया। और इसी को हम लोग बोल सकते हैं मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कुछ मैं बता रहा हूँ, उसको ध्यान से देखिएगा। जो स्पीड होता है, ठीक है, स्पीड को हम लोग स्मॉल एस से डिनोट करते हैं। जो हम लोगों का टाइम होता है, उसको हम लोग स्मॉल टी से डिनोट करते हैं। जो हम लोगों का distance होता है उसको हम लोग स्मॉल डी से डिनोट करते हैं, ठीक है। और जो मीटर होता है उसको हम लोग स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। और जो सेकंड होता है उसको हम लोग एस या फिर एस ई सी से डिनोट करते हैं। तो यहाँ से हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, मीटर पर सेकेंड और मीटर पर सेकेंड, ऐसा भी लिख सकते हैं। आप लोग एक्सपोनेंट में पढ़ रहे होंगे कि ये सेकेंड जब ऊपर जाएगा तो ये माइनस कंसीडर कर लेगा, कर लेगा ना। तो ये होते हैं Unit of speed जिसको हमने देख लिया। तो आई होप कि ये जो सेशन है आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल किया होगा और काफ़ी ज़्यादा इंजॉय भी आप लोगों ने किया होगा। तो हम लोग अब मिलते हैं स्पीड के टाइप्स के साथ और साथ ही साथ हम लोग कुछ न्यूमेरिकल भी स्टार्ट करेंगे। ऐसा करते हैं हम लोग पहले स्पीड के टाइप को पढ़ लेते हैं, फिर टाइम ग्राफ जो हमारे बुक में ग्राफ दे रखे हैं उसको पढ़ लेते हैं, और लास्ट में जो है हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे बहुत ही अच्छे ढंग से, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में बस इतना ही। बाय एंड टेक केयर।